देख भाई वाह, पहले ही बता दे भैया कि आराम से बताबो कि फास्ट बताबो, एक एक चीज को ध्यान से देखिए, ठीक है। तो गाइज वीडियो को शुरू करते हैं। गाइज यहाँ पर ये जो सवाल आपको दिख रहा है, ज़रूरी नहीं है कि आपको इस बार पाँच नंबर का ही पूछा जा सकता है। गाइज हो सकता है इसे भी दो नंबर का पूछा जाए। गाइज हो सकता है इसे तीन नंबर का और चार नंबर का भी पूछ दिया जा सकता है आपसे। तो कितना भी नंबर का आपसे पूछ दिया जाए तो आपको घबराना नहीं है। आप एक एक चीज़ को ध्यान से देखिए, तो हर भाई बढ़िया से बतैले हो, तो देखत चल। तो गाइज यहाँ पर देख पा रहे हैं प्रश्न, प्रश्न है prakash ke paravartan ke niyamo को लिखें। आगे आपको दिख रहा होगा आपतन, जिसे इंग्लिश में कहते हैं इंसिडेंट, और यहाँ पर परावर्तन है जिसे इंग्लिश में कहते हैं रिफ्लेक्शन। ये मैं क्यों लिखा हूँ ये आपको आगे पता चल जाएगा, ठीक है। अगर हमको याद भी नहीं पड़ेगा तो आप नीचे कमेंट ले, कमेंट में करके बता देना ये मैं बताया कि नहीं बताया। चलिए यहाँ पर एक एक चीज़ को समझते हैं। ये आपके सामने सूर्य हैं, तो सूर्य है तो आप इसे भगवान तो कहते भी होंगे। तो यहाँ पर वो सब छोड़िए, ध्यान दीजिए। गाइज सूर्य से निकलेगा प्रकाश, यानी प्रकाश की किरणें जैसे ये भाई साहब हमारा पृथ्वी है, पहले आप सुन लीजिए अच्छा से, ठीक है। ये पृथ्वी है, ठीक है, माना ये क्या है, पृथ्वी है, कोई समतल जगह है, यानी बराबर की जमीन है यहाँ पर, ठीक है। तो गाइज जैसे ही प्रकाश से यहाँ पर किरणें आएगा धरती पर, तो इस तरह से आएगा, तो आएगा तो यहाँ पर ये फिर इधर भी जा सकता है, जी हाँ, आएगा तो इधर भी जा सकता है। तो गाइज आया तो इसे हम कहेंगे आपतित और जाएगा तो परावर्तित। गाइज आया तो इसे कहेंगे आपतित किरण और जाएगा तो इसे कहेंगे परावर्तित किरण। लेकिन आया सबसे पहले कहाँ, पृथ्वी पर, यानी यहाँ पर आया, ये बिंदु पर आया। गाइज यहाँ आया तो इसे हम कहेंगे आपतन बिंदु, जी हाँ, इसे कहेंगे आपतन बिंदु। तो लिखते चलना, समझ में आ जाएगा। इ-, इसको कहेंगे आपतित किरण, इसे कहेंगे परावर्तित किरण। और गाइज इसे हम इसे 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 गाइज इसे हम आपतन कोण कह सकते हैं, क्योंकि आप देख पा रहे हैं यहाँ आ रहा है तो एक कोण बन रहा है। जी हाँ, आप सुन पा रहे हैं ना, यहाँ जैसे ही आ रहा है ये तो यहाँ पर एक कोण बन रहा है, और ये जा रहा है तो फिर भी यहाँ पर एक कोण बन रहा है। तो आ रहा है तो इसको कहेंगे आपतन कोण, और जा रहा है तो कोण बनेगा तो हम कहेंगे परावर्तन कोण। और गाइज अगर बीच में सीधा सीधा एक खंभा आ जाए तो आप क्या कीजिएगा, इस खंभा को आप कहिएगा अभिलंब, ठीक है, इस खंभा को कहिएगा अभिलंब, और यहाँ पर इसे कहिएगा आपतित किरण और इसे कहिएगा परावर्तित किरण। और यहाँ पर कोण बनेगा तो आपतन कोण कहिएगा, और यहाँ पर कोण बनेगा तो इसे परावर्तन कोण कहिएगा। ओके गाइज, एक और चीज ध्यान दीजिए कि ये जितना होगा, यानी ये 30 डिग्री का कोण यहाँ पर बनेगा तो यहाँ भी 30 डिग्री का कोण बनेगा, यानी बराबर ये दोनों होंगे। ये आपतन कोण, ये परावर्तन कोण, ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। यहाँ पर ये छोड़िए, अब यहाँ पर आइए सवाल के ऊपर। गाइस सवाल है prakash ke paravartan ke niyamo को लिखें। तो यहाँ पर उत्तर मैंने आसानी से लिखा है, ध्यान दीजिए। सबसे पहले आपको उत्तर लिखना है, इसके बाद शुरू कर देना है जो मैंने लिखा है। यहाँ पर देखिए कह रहा है आपतन कोण तथा परावर्तन कोण आपस में बराबर होते हैं। अभी अभी मैंने आपको बताया भाई कि ये है ना आपतन कोण और ये परावर्तन कोण, ये बराबर हैं, तो आपको अभी भी परिभाषा से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर आगे है आपतन कोण, ठीक है, और यहाँ पर बराबर है परावर्तन कोण। ये सही बात है, आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर होते हैं, लेकिन कहीं-कहीं आपको इस तरह का देखने को मिला होगा, यानी इस तरह का कहीं पर आपको देखने को मिला होगा इस तरह का, तो आपको लग रहा होगा कि ये क्या है और ये क्या है। तो भाई मैंने ऊपर ही आपको बताया है आपतन, जिसे कहते हैं इंग्लिश में इंसिडेंट, तो यहाँ पर आई लिख दिया है मैंने शॉर्ट में, और कहीं पर भी लिखा होता है आई, यानी आई से क्या हो गया आपतन, और ये ऐसे हो गया ना, ऐसे का मतलब कोण हो गया, ठीक है। तो डरना नहीं है भाई। और यहाँ पर आर है तो आर सा आर से हो गया रिफ्लेक्शन, और ऐसे जो है ये वाला है इसका मतलब हो गया कोण। तो गाइस यहाँ पर आसानी से आप समझ गए होंगे। अब यहाँ पर आगे देखिए, आपतित किरण परावर्तित किरण, मैंने आपको बताया अभी ये भी, ये रहा आपतित किरण और ये रहा परावर्तित किरण, ठीक है। अब यहाँ पर है आगे आपतन बिंदु, अब अभी भी मैंने भी बता दिया है आपतन बिंदु, यहाँ पर आ रहा है प्रकाश और यहाँ पर गिर रहा है, तो आप इसको कह रहे थे आपतन बिंदु, तो ये आपतन बिंदु हो गया। अब यहाँ पर आगे कह रहा है आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब, जी हाँ अभिलंब, ये जो खंभा आपको दिख रहा है ना ये है अभिलंब। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये क्या है, अभिलंब, ओके।
अब आगे कह रहा है तीनों एक ही समतल में होते हैं, यानी भाई साहब ओ my God, ये कह रहा है कि तीनों एक ही समतल में होते हैं, यानी तीनों कौन कौन, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, पहला ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, यानी यहाँ पर साफा साफा कहें तो इस तरह से हो गया, पहला ये, दूसरा ये और तीसरा ये वाला। तो भाई साहब ये तीनों क्या हैं, एक ही समतल पर हैं, यानी ये सीधा सीधा जगहिया पर हैं कि नहीं तीनों, जी हाँ हैं। तो ये चीज़ लिखा हुआ है। तो गाइज सवाल आपका क्या था और उत्तर आपका मिल गया। तो आप इस तरह से अगर लिखकर आ जाते हैं तो आशा है कि आपको नंबर मिल जाएगा। और हो सके तो आप चित्र भी बनाइएगा, चित्र बनाइएगा तो आपको नंबर मिलेगा बहुत ही बढ़िया से। तो गाइज मैंने जो जो बोला है वो आप लिख लीजिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आ गया हो तो यार लाइक कर देना। मिलता है आपका भाई एक और नए दिन नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।